सवराज 855 बहुत तक्णा पिछला हिस्सा दिया है चोदेगे टायर किये है सीट बहुत शानदार है मरघाड पर बैठने के लिए भी चार सवारी बड़े अराम के बैठ सकती है सवराज 855 को कुचैन कर लो या टीलर की जुताइए कर लो किसी भी काम में मार खाने वाला टैक्टर नहीं है बंजाब का शेय कहा गया है सवराज 855 जिस किसान के पास है वो बेचने का नाम नहीं लेता है कि एक गंटे में पत्चिस तीस भी के टीलर गुमा देता है कि खेत होना चाहिए अगर सवराज उसमें घुज गया ना तो खेत आग्या आग्या हो लेता है और इसका चोटा भाई 744 के भी चीज है कि खेता है